जिस प्रकार से साधु संत यहाँ पर पहुंच रहे हैं, राम मंदिर का मुद्दा काफी अभी चल रहा है और ऐसा कहा जाता है कि ये जो साधु संत यहाँ पर आ रहे हैं स्नान के लिए, उसके बाद ये धर्म सभा भी करते हैं और क्या उसमें जो है राम मंदिर की बातें ये करेंगे, राम मंदिर के बारे में फिर अयोध्या जाने की भी बातें हो रही थी, इस बारे में बताएं सैयद।
किस तरह से जो महत्वपूर्ण लोग यहाँ पर आ रहे हैं, आ, हमने कल ही आ, हमारे दर्शकों ने देखा था कि साध्वी निरंजन ज्योति जिस वक्त उन्हें महामंडलेश्वर बनाया जा रहा था, उस वक्त जब आ, बातचीत की थी Bharat Samachar ने उनसे, तब उन्होंने ये कहा था कि वो मंदिर आंदोलन की ही पैदाइश है, मंदिर आंदोलन के लिए कार्य करती रही हैं और आ, वो आ, जो एक साधु परंपरा है, साध्वी परंपरा है, उससे वो राजनीति में गई थी और एक बार फिर वो अखाड़ों से जुड़ी हैं। यानी अखाड़ा साधु परंपरा का हिस्सा है, लेकिन अखाड़ा एक ऐसा पवित्र संगठन है जिसे कह सकते हैं कि अगर उसका बल मिल जाए तो समझा जा सकता है कि जीत सुनिश्चित है, क्योंकि इन अखाड़ों का आदि शंकराचार्य ने गठन ही किया था सैन्य और शस्त्र बल के साथ कि वो दुश्मनों से मोर्चा ले सके, धर्म की स्थापना कर सके। साध्वी निरंजन ज्योति ने भी यही कहा है कि जिस तरीके से हमें अखाड़ों का साथ मिला है, मंदिर निर्माण जरूर होगा। उसके अतिरिक्त अगर आप स्वामी उमाकांत उमाकांतानंद हैं या दूसरे और स्वामी हैं, उनके पोस्टर्स लगे हुए हैं, कई जगह उन्होंने इस बात का प्रचार किया हुआ है, होर्डिंग्स फ्लैक्सेस लगाए हुए हैं कि अगर मंदिर निर्माण नहीं हो सकता है तो हमें Hindu होने पर धिक्कार है। इस तरह की बातें राम मंदिर को लेकर लगातार आती हैं। आज भी मैंने जो अखाड़ा स्नान करके अखाड़े के जो नागा संत हैं वो वापस आ रहे थे, उनसे भी जब ये मैंने पूछा कि मंदिर निर्माण को लेकर क्या कहना चाहते हैं, तो उन्होंने यही कहा कि सबका कल्याण हो। यानी इसका कहने का यही तात्पर्य है कि कुछ ऐसा उसका हल निकले, कुछ ऐसी कुछ ऐसी सूरत निकल कर आए कि राम मंदिर मिले और जो करोड़ों करोड़ों Hindu हैं उनकी आस्था को एक बल मिले और उनका वो राम मंदिर मिल जाए। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से राम मंदिर की आवाज बराबर उठती रही है और एक बार अगर धर्म संसद जैसे कोई आयोजन होता है तो यकीनन उसमें भी राम मंदिर बनाए जाने को लेकर चर्चा जरूर होगी। खुशबू।
जी बिल्कुल सैयद, जिस प्रकार की तस्वीरें और जिस प्रकार से हमारे सहयोगी लगातार बने हुए हैं, उनका ये कहना है कि जी हाँ, और हमारे साथ सैयद अहमद तो थे ही जुड़े हुए, सैयद अहमद, और हमारे साथ।